नमस्कार दोस्तों and welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो हमने यहाँ पे स्टार्ट की थी CBSE class 12 का अभी जो लेटेस्ट आपका हिंदी का पेपर हुआ था उसको हमने सॉल्व करना स्टार्ट किया था। क्वेश्चन नंबर 4 तक हम ऑलरेडी उसकी आंसर की डिस्कस कर चुके हैं। आगे जो आपके एमसीक्यू वाले क्वेश्चन है, question number fifth and question number 6, उसके आंसर की डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करते हैं। यहाँ पे भी आपको यहाँ पे गद्यांश दिया है। अब ये आपके बुक वाले क्वेश्चन है, बुक में से आधारित हैं ये सारे क्वेश्चन, और एक नंबर का एक क्वेश्चन है तो पांच क्वेश्चन पांच नंबर के हो गए। तो यहाँ पे आपको एक गद्यांश दे रखा था जिसे आपको पढ़ना था। आपका ये जो पहलवान की ढोलक एक स्टोरी है, वहाँ पे आपको दे रखा है, आपका एक चैप्टर है, उसी से ये गद्यांश लिया गया है। इसको ध्यान से पढ़ना था और इसके ऊपर जो बेस्ड क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। ये तो आपने पढ़ ही लिया होगा, सीधा इसके पार्ट्स पे चलते हैं। सबसे पहले बोला है यहाँ पे फर्स्ट पार्ट के अंदर, गद्यांश में प्रयुक्त भयार्थ शब्द का अर्थ है। इनमें से चार ऑप्शन में से कौन सा इसका अर्थ है? तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, जो है भय से पीड़ित। इसके अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे बता रखा है, यहाँ पे कंपैरिजन कर रखी है। जैसे पोएट क्या करते हैं, जो कवि होते हैं अपने गद्यांश में, अपने पद्यांश कविताओं में, अपनी भाषा शैली में, अपने शब्दों में एक नया जीवन देने के लिए इस प्रकार से कंपैरिजन करते रहते हैं। जैसे उन्होंने यहाँ पे बोला है, मलेरिया और हैजे से पीड़ित गांव भयार शिशु की तरह थर थर कांप रहा था, यानी एक डरे हुए छोटे शिशु, एक बच्चे की तरह थर थर कांप रहा था। ठीक है, पूरा उनका गांव। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जो है भय से पीड़ित। फिर नेक्स्ट पार्ट में आपको कहा है गद्यांश का केंद्रीय भाव है। ये चार ऑप्शन है, तो इसमें जो सी ऑप्शन है वो सही है, क्योंकि जो आपका गद्यांश है उसका मेन जो उसका थीम है वो ये है कि भूख और महामारी से दम तोड़ रहे गांव के दमनीय दशा का चित्रण। पूरा उन्होंने यहाँ दर्शाया हुआ है कि किस प्रकार गांव का हाल होता है, जिस पर जब कोई महामारी आ जाती है तो किस प्रकार भूख से पीड़ित होते हैं लोग, किस प्रकार वहाँ पे मर रहे होते हैं और महामारी पूरे गांव को ख़राब कर रही होती है, उसको तोड़ रही होती है, ख़त्म कर रही होती है। तो इसके बाद इसका सेकंड का हमने देख लिया, थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही है, यानी C option is the correct answer of second part. इसके बाद थर्ड पार्ट में देखते हैं, इसमें बोला है निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हुए गद्यांश के अनुसार सही कथन को चयनित कर लिखिए। यहाँ पे जो करेक्ट स्टेटमेंट है उसको लिखना था, तो इसकी फर्स्ट जो स्टेटमेंट है वही करेक्ट है कि महामारी और आर्थिक तंगी की त्रासदी से जूझती ग्राम बस्ती में आशा किरण का आश्रय व्यर्थ प्रयास है। यहाँ पे ये बताना चाह रहे हैं कि जिस प्रकार यहाँ पे इन्होंने जिक्र भी किया था, जैसे आकाश से टूटकर यदि कोई भावुक तारा पृथ्वी पर जाना भी चाहता हो तो उसकी ज्योति और शक्ति रास्ते में ही यहाँ पे लिख रखा है शेष हो जाती है, यानी ख़त्म हो जाती है। तो इसका मतलब ये था अगर किसी के पास कोई आशा किरण भी हो तो उसका जो प्रयास है वो भी व्यर्थ जाता है। इसीलिए इसका जो पहला कथन है, ए जो ऑप्शन है वही बिल्कुल सही उत्तर होगा।
इसके बाद आपको बोल रखा है फोर्थ पार्ट के अंदर प्रकृति को आंसू बहाते हुए क्यों दिखाया गया है, तो इसका डी ऑप्शन सही होगा, क्योंकि यहाँ पे जिस प्रकार इन्होंने यहाँ पे डिटेल दे रखी है, आपको बताया हुआ है कि जो प्रकृति है वो भी आंसू बहा रही है, तो ये दिखाना चाहते हैं कि जो ये महामारी है उसको देखकर जो प्रकृति है वो भी विवश है, वो असमर्थ है कि वो कुछ कर पाए, कुछ चीज़ें सही कर पाए, इस महामारी को ख़त्म कर पाए, तो वो कुछ ना कर पाने की विवशता के कारण आंसू बहा रही है। इसलिए इसका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है कि प्रकृति की विवशता और असमर्थता को प्रकट करने हेतु यहाँ पे प्रकृति को आंसू बहाते हुए दिखाया गया है। ठीक है, ये आपको गद्यांश में एग्जैक्टली सेम वर्डिंग के साथ आपको यहाँ पे लाइंस दे रखी थी, सीधा वहाँ से देखना था और आंसर को टिक करना था। फिर यहाँ पे आपको फिफ्थ पार्ट में बोला है स्तंभ एक और स्तंभ जो दो है उनको मिलाना है, यानी वही है कि मैच द आपको यहाँ पे कॉलम दे रखे हैं। फर्स्ट कॉलम आपका स्तंभ एक है, दूसरा है स्तंभ सेकंड। ठीक है, तो यहाँ तीन ऑप्शन दे रखे हैं और तीन ही यहाँ पे आप देख सकते हो, इनके यहाँ पे आंसर मैच करने के लिए पार्ट्स दे रखे हैं। तो पहला बोल रखा है अमावस्या की रात ठंडी और काली, तो ये दर्शाता है कि जो पूरा परिवेश है, जो पूरी सिचुएशन है वो कैसी है, निराशपूर्ण है, यानी निराशापूर्ण है, चारों ओर सिर्फ निराशा यानी दुख ही फैला हुआ है। तो फर्स्ट को मैच करेंगे थर्ड से, सेकंड को मैच करेंगे फर्स्ट से, क्योंकि प्रकाश का नाम नहीं, यानी जो आशा है या फिर यहाँ पे आप देख सकते हो जी जीविशा है उसका अभाव है, यानी हर तरफ ही जो आशा है वो ख़त्म हो चुकी है, कोई भी ऐसी उम्मीद नहीं है कि अब कुछ सही हो पाएगा महामारी फैलने के कारण, इसलिए हम कह रहे हैं कि आशा नहीं है यानी प्रकाश का नामो निशान ही नहीं है। तो सेकंड को फर्स्ट से मिला देंगे, बचा थर्ड, थर्ड को मिलाएंगे सेकंड से। तारे की शक्ति और ज्योति रास्ते में ही शेष हो जाती है यानी ख़त्म हो जाती है, तो ये दिशा ये दर्शाता है कि जो पीड़ित गांव वाले हैं उनकी मदद कोई नहीं कर पा रहा है, इसलिए इसको हम थर्ड को सेकंड से मैच करेंगे। तो फर्स्ट को थर्ड से, सेकंड को यहाँ पे फर्स्ट से और थर्ड को सेकंड से, ये ऑप्शन आपका फर्स्ट है, तो आपका इसका जो ए ऑप्शन है वो बिल्कुल सही होगा। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है सिक्स्थ है, इसमें आपको पूरे टेन एमसीक्यू यहाँ दे रखे हैं। एक क्वेश्चन फिर से एक ही नंबर का है, पूरे दस नंबर का यहाँ पे आपका सिक्स्थ क्वेश्चन होने वाला है। यहाँ पे बोला है पूरक पाठ्य पुस्तक पर आधारित प्रश्न है ये आपके, ठीक है। तो जो जहाँ तक मुझे ध्यान है आपकी वितान की पुस्तक है उसके ये आपको दे रखे हैं सीधे क्वेश्चन और आपको यहाँ पे करेक्ट जो आंसर है उसको चूज करना था, ठीक है। तो इसमें क्या दे रखा था, यहाँ कोई पैराग्राफ नहीं दे रखा था, आपने जो पढ़ा था आपकी क्लास के अंदर उसके आधार पर यहाँ पे आपको आंसर चूज करने थे। तो सबसे पहला जो यहाँ पे पार्ट दे रखा है सिक्स्थ क्वेश्चन का, वो बोल रखा है उसमें यशोधर बाबू अपने मातहतों से छुट्टी के समय मनोरंजक बात क्यों करते थे। अक्सर अगर आपने ये अच्छे से पढ़ी थी ये वाली स्टोरी तो इसमें बताया था कि उनकी जो घड़ी थी वो क्या करते थे, अपनी घड़ी के अनुसार चलते थे। तो छुट्टी के समय जो जूनियर हुआ करते थे उनके, उनसे बहुत ही मनोरंजक बात करा करते थे। तो क्यों करते थे? क्योंकि जो उनका दिन भर का शुष्क व्यवहार था उसका निराकर्षण, उसका निराकरण करने के लिए करते थे, यानी उसको ख़त्म करने के लिए करते थे। जो उन्होंने दिन भर जो अपना व्यवहार से लोगों को परेशान किया था, उनके जूनियर परेशान हुए थे, उसको बैलेंस करने के लिए वो अक्सर उनसे मनोरंजन यानी एंटरटेनिंग बात कर लिया करते थे। तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है।
फिर इसका सेकंड पार्ट देखो, हम लोगों के यहाँ सिल्वर वेडिंग कब से होने लगी। अब ये जो स्टेटमेंट है कि हम लोगों के यहाँ सिल्वर वेडिंग कब से होने लगी, ये किसने कही थी और किसको कही थी, यानी किसके द्वारा किसे संबंधित संबोधित यहाँ पे कर रहा था, ठीक है। ये मुझे थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा है, ये थोड़ा धुंधला धुंधला है। आपके पास पेपर होगा, आप उसको लेके बैठे होगे, आप उससे मैच करते रहना आपके क्वेश्चन एग्जैक्टली सेम है या नहीं है। तो बेसिकली हमें यहाँ पे ये बताना है, ये जो स्टेटमेंट दे रखी है हम लोगों के वहाँ सिल्वर वेडिंग कब से होने लगी, तो ये जो स्टेटमेंट है ये यशोधर बाबू ने कही थी और किसे कही थी, किसको संबोधित कर रहे थे, वो यहाँ चड्डा को कर रहे थे जो उसके साथ ही यहाँ पे कर्मचारी हुआ करते थे। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा कि किसने कही थी, यशोधर बाबू ने, किसको कही थी, चड्डा को कही थी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखते हैं थर्ड पार्ट, यहाँ थोड़े क्वेश्चन और क्लियर हैं। तो यहाँ पे बोला है थर्ड पार्ट के अंदर, जूझ कहानी के लेखक को कविता लिखने की प्रेरणा किससे मिली। तो ये एग्जैक्टली आपको यहाँ पे दे रखा है आपकी कहानी के अंदर ही, तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। तो सी ऑप्शन ये तो आई होप सबने सही किया होगा। कमेंट करके मुझे बताना भी कि आपके कितने आंसर सही हो रहे हैं, किसी क्वेश्चन में डाउट है तो वो भी बताना। मैं जितने क्वेश्चन बता रही हूँ आपको बहुत ही ज़्यादा मैच करके, मेरी कोशिश यही है आपको एग्जैक्टली सही आंसर बताऊँ और हंड्रेड परसेंट यहाँ पे जो मैं आंसर बता रही हूँ वो सारे के सारे सही हैं। तो किसी और को मिसलीड भी मत करें कमेंट में आकर। बहुत सारे बच्चे ऐसे ही उनको पता होता नहीं है या कोई और भी आ जाता है, मुझे नहीं पता कि वो क्यों करते हैं ऐसा, बस वो मिसलीड कर देते हैं बच्चों को कि ये गलत है वो गलत है। आप पहले यहाँ पे चेक कीजिए, बुक से चेक कीजिए, जहाँ पे आपको ऑथेंटिक सोर्स है वहाँ से चेक कीजिए, फिर यहाँ पे कमेंट कीजिए, ठीक है। इसके बाद फोर्थ यहाँ पे जो पार्ट है इसमें बोला है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और उचित विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ पे आपको चार कथन दे रखे हैं, फोर स्टेटमेंट दे रखी है, आपको यहाँ पे बताना है कौन सी सही है, ठीक है। तो अगर आप देखते हो तो जो वसंत पाटिल है वो यहाँ पे लेखक की क्लास में आता है एक बच्चा, तो वो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट था, तो फर्स्ट ऑप्शन तो ऐसे ही गलत हो गया। दूसरा ये था कि जो आनंदा था, आनंदा कौन था, लेखक को ही उसके टीचर ने नाम दिया था, तो ये इसका दोस्त था ना कि शत्रु, तो ये भी गलत हो जाएगा। इसके बाद ये था कि वो बारहवीं कक्षा का छात्र नहीं था, उस समय वो पाँचवीं कक्षा के अंदर पढ़ा करते थे, तो ये गलत है। तो इसका जो कथन थर्ड है यानी स्टेटमेंट थर्ड है वो बिल्कुल सही है, तो वो हमें सी ऑप्शन में बोला है कि कथन थर्ड जो है, तीसरी जो कथन है वो सही है, ठीक है, क्योंकि जो वसंत पाटिल है बहुत इंटेलिजेंट स्टूडेंट था, उसे कक्षा का मॉनिटर बना दिया गया था। इसके बाद हमारा जो फिफ्थ पार्ट है इसमें बोला है निम्नलिखित कथन और कारण को ध्यानपूर्वक पढ़िए और सही विकल्प चुनकर लिखिए, ठीक है। ये कथन स्टेटमेंट दे रखी है और ये इसका रीज़न दे रखा है, आपको बताना है कि क्या दोनों सही है और सही है तो क्या कारण सही है या नहीं है। तो कथन बोला है सिंधु सभ्यता को जल संस्कृति कहा जा सकता है, तो बिल्कुल कहा जा सकता है, और इसका कारण ये है कि सिंधु घाटी सभ्यता पहली ज्ञात संस्कृति है जिसमें लगभग सात कुएं, नदी, स्नानागार और बेजोड़ जल निकासी की व्यवस्था है। तो ये बिल्कुल ही सही है, कारण भी ये यहाँ पे स्टेटमेंट को यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा है, तो कथन भी सही है, कारण भी सही है और उसकी व्याख्या भी सही कर रहा है। तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है कि कथन तथा कारण दोनों ही सही हैं और जो कारण है वो कथन की सही व्याख्या करता है, ठीक है। तो D option is the correct answer.
इसके बाद सिक्स्थ जो पार्ट है, इसमें देखो क्या बोला है, सिंधु घाटी सभ्यता का स्वरूप था। कैसा था? वो जंगली सभ्यता नहीं थी, ग्रामीण भी नहीं थी, और यहाँ पे जो नगरीय है ये नगरीय सभ्यता थी, ठीक है। एग्जैक्टली ये लाइन आती है कि सिंधु घाटी एक नगरीय सभ्यता थी जिसमें कई नगर भी खोजे गए थे, ठीक है। तो इसका जो आपका यहाँ पे सिक्स्थ जो पार्ट है इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। फिर यहाँ पे सेवेंथ पार्ट आता है, वर्तमान में सिंध की खास पहचान क्या बन गया। तो यहाँ पे आपको पूरा चैप्टर में दे रखा है कि छापे वाले जो कपड़े थे यहाँ पे अजरक, वो यहाँ पे इसकी खा, खास पहचान बन गया, ठीक है। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर एट्थ क्वेश्चन में बोला है, पत्थर की शिला पर लिखी कविता जूझ कहानी में लेखक के द्वारा कब मिटाई जाती थी। तो लेखक क्या किया करते थे, कविता को याद करने के लिए उसको पत्थर की शिला पर लिख दिया करते थे, और जब उन्हें वो याद हो जाया करती थी तो वो उसे मिटा देते थे। यानी जब वो उनको अच्छे से याद हो जाती थी, उन्हें लगता था वो बिना देखे इस कविता को बोल सकते हैं, तो वो उसे मिटा देते थे। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है कि याद हो जाने के बाद उसे मिटा देते थे। वो अपने मास्टर को नहीं दिखाते थे, वो मास्टर को सुनाया करते थे, वो भी स्कूल में जाकर। लिखते घर में थे तो लिखने के बाद याद जब हो जाती तो मिटा देते थे, इसलिए बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। मास्टर को सुनाया करते थे लेकिन मिटाने के बाद, ठीक है, इसलिए बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। फिर नाइन्थ क्वेश्चन में बोला है, सिल्वर वेडिंग कहानी में प्रयुक्त असीक का फूल से क्या तात्पर्य है। तो यहाँ पे असीक का फूल का मतलब है आशीर्वाद के फूल जो अपनी चुटिया में लगा लिया करते थे यशोधर बाबू। तो जब वो प्रार्थना करते थे लक्ष्मी नारायण जी से, उसके बाद वो जो आशीर्वाद के फूल हुआ करते थे, असीक का जिसे फूल कहा गया है यहाँ पे, उसे वो अपने बालों में अपनी चोटी में लगा लिया करते थे, ठीक है। तो इसका जो नाइन्थ जो पार्ट है इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर जो आपका यहाँ पे टेंथ पार्ट है इसमें बोला है, जब तक बाप है तब तक मौज कर लो, यशोधर बाबू यह बात अपने बच्चों से कहते हैं। तो क्यों कहते हैं, चार ऑप्शन दे रखे हैं। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, उन पर व्यंग्य करने के लिए, उन पर ताने कोसने के लिए, उनको ताने मारा करते थे कि जब तक मैं हूँ जब तक तो तुम मौज कर लो। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर फिफ्थ और क्वेश्चन नंबर सिक्स दोनों ही बहुत अच्छे से डिस्कस कर लिए हैं। सारी आंसर की मैंने आपको एमसीक्यू की प्रोवाइड कर दी है, बाकी दोनों वीडियोस की लिंक भी मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन में और साथ में कमेंट में भी मैं डाल दूंगी, ठीक है। तो अगर कोई डाउट हो तो मुझसे पूछ सकते हो किसी आंसर के लिए, अगर आपको डाउट लग रहा है तो आप शेयर भी कर सकते हो आपका opinion. Thank you for watching. I hope आपका पेपर अच्छा गया हो और आगे आने वाले पेपर भी आपके अच्छे जाएँ। धन्यवाद।